हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बार्डमेर विधायक मेवारामजेन ने अपने विधायक कोटे से 30 लाक रुपे खादिस आमगरी के लिए स्वीकृत किये और आज उसी पैसे से लाया गया 5600 परिवारों के लिए गे हूँ उनके घरों के लिए रवाना किया गया इस दौरान बार्डमेर के जिला कलेक्टर वीश्रा मीना बार्डमेर विधायक मेवारामजेन बार्डमेर के सभापती दिलिप माली समेत कई लोग मौजूद रहे बार्डमेर विधायक मेवारामजेन ने कहा कि मुख्यमंतरी अशोग गैलोत ये कई बार कह चुके है कि राजिस्तान में कोई भी भूका नहीं सोना चाहिए इसी को मद्दे नजर रखते हुए 5600 परिवारों के लिए 25 किलो प्रती परिवार के हिसाब से गेहुं वीतरित किया जाएगा जो माननी मुख्यमंतरी अशोजी गैलोत की सोच है कोई भी वेक्ति बुखा नहीं सोच है कोई पशू पक्सी भी बूख के कारण है या कोई उनको परिशानी नहीं हो उसके तहत ही राश्तान के मुख्यमंतरी जी के निदेश अनुसार लोगों को खा देके किट पूचाए जा रहे हैं अभी हमने जिलापरसहसन द्वारा सर्वे कराया गए जो जिनकों लाब नहीं मिल दा कोई चाहे एनेचस के ग्यों हैं पैंशन है चाहे 25 रुपे भी हमने और जो समीक मज़ूरे उनको दिये हैं और इसमें ऐसे लोगों का चैन किया गया है जो किसी भी सरकारी योजना से लाप राप नहीं कर रहे हूं और विश्व सर्वे कर ये सूची तयार की गई है बार्डमेर विधान सबा में अब तक हजारों परिवारों को खाते में राशी बोजन के कीट आधी उपलप्त कराई जा चुकी है बार्डमेर के भगवान महावीर टाउन हॉल और पंचायत समेती बार्डमेर से गेहूं से भरेवान हरी जंडी दिखा कर रवाना किये गए बार्डमेर से जागरूप टीवी के लिपॉन